23 साल का लड़का अपने कमरे में बेसुध पड़ा हुआ है कि वेदान्त 17 तारीक को एक एप डाउनलोड करता है ग्राइंडर है उसका शरीर हेल डूल नहीं रहा है तो वह से वहीं छोड़कर वहां से फरार होने की कोशिश करने लगा तो अंदर वेदान्त पड़ा हुआ था और उसका चेहरा पूरी तरह काला पड़ गया था रूम में जा रहे थे तो उन्होंने देखा कि वेदान्त के कमरे से उसी सुबह एक दोस्त निकल के बाहर जा रहा है और एक दिन की दोस्ती की बाद आखिर ऐसा क्या हुआ एक एप के वजरीए दोस्ती होती है दोस्ती शराब की बोतल तक जा पहुँचती है और शराब की बोतल के बाद शुरू होता है खूनी खेल एक ऐसा खूनी खेल जो भिलाई में दहशत फैला देता है तो लोगों ने अपने दाटों तले उंगली दबा ले। क्या कुछ ये मामला था ये जानने के लिए ये बताने के लिए मैं इस वक्त आपके बीच हाजिर हूँ, नमस्कार मैं सिमान्त हूँ, KP News देखना शुरू कर चुके हैं, कैमरे के पीछे सचिन भाव हैं और आपको एक ऐसा मामला बताने जा रहा हूँ, जिसमें एक दिन की दोस्ती और एक दिन की दोस्ती की बाद आखिर ऐसा क्या हुआ, कि खुनी, खेल, खेलना पड़ा एक दोस्त को, एक दोस्त, एक दूसरे दोस्त के लिए मौत का सौधागर बन गया। इस पूरे मामले को तफ्तीश से जानने के लिए आपको सबसे पहले ले चलता हो जिस दिन ये मामला सामने आया था 18 जून की बात है सुबह के समय पता चलता है कि वैशाली नगर में वैशाली नगर आप जानते हैं भिलाइक छेत्र के अंतरकत और ठीक जो पुर्व एमेले रहे हैं विद्धर रतन भसीन ठीक उनके घर के सामने एक घर है पता चलता है कि वहां पर एक मिलने के बाद आसपास के छेतर में संसनी फैल जाती है कि ऐसा क्या हो गया रियाशी इलाका है तो जाहिर से बात है संसनी फैलना लाजमी है तो वहां पर पत्रकार बंधु पहुंचे पुलिस पहुंची जांच परताल शुरू हुई परिवार के लोग रो रहे थे तो पता चला कि एक लड़का एक 23 साल का लड़का अपने कमरे में बेसुध पड़ा हुआ है और मू के बल गिरा हुआ है अपने बिस्तर पर नहीं बलती बिस्तर के नीचे यह पू जो 23 साल का लड़का है जिसका नाम वेदान्त शर्मा है जिसके मौत हुई जिसके हत्या हुई है उसके घर पहुंची काम करने के लिए उसके घर में उसके जो चाचा है वो थे और उनकी दादी वहां पर जब काम वाली बाई पहुंची तो देखा कि कमरे का दरवाजा खट-खटाने के बाद जब आवाज नहीं आती कमरा खुलती है देखती है तो अंदर वेदान्त पड़ा हुआ था और उसका चेहरा पूरी तरह काला पड़ गया था और जैसे की चेहरे के और शिर में जिस तरह के चोट की निशान से निशान को देखते हुए दादी घबर आगई दादी ने चाचा को बताया चाचा वहां पर पहुँचे धीरे धीरे वहां पर भीड़ी कठा हुई तो यह पता चला कि सुबह के समय एक दोस्ट वेदान्त का कोई दोस्त उसके कमरे से बाहर आया है जब वेदान्त के चाचा पेपर लेने के लिए सुबह जब से चला गया विदान्त के चाचा को लगा कि हो सकता है उसका कोई दोस्त होगा तो उन्हों जांच में जुटती है जांच के दौरान ये पता चलता है कि एक दिन पहले क्योंकि CCTV फुटेज खांगाले गया जो दोस्त आया था वो कौन दोस्त था इसको इससे पहले विदान्त शर्मा के चाचा ने कभी नहीं देखा था उनके परजनों ने कभी नहीं देखा था एक दि विदान्त 17 तारिक को एक डाउन्लोड करता है ग्राइंडर एप ग्राइंडर एप के माध्यम से आसपास नियर भाई आपके आसपास के जो आपके जुड़े लोग हैं आसपास कि जी ऐसे लोगों को आप दोस्ती करना चाहते वैसे लोग आपसे कनेक्ट होते हैं ऐसे में विदान्त से कनेक्ट होने के बाद वो शक्स उससे दोस्ती करता है अब दोस्ती 17 तारिक को रात के 10 बजे वेदान्त अपने घर से निकलता है अपने मम्मी की कार ले करके और उसके बाद अपने जो उस दोस्त हैं उस दोस्त को वापस ले करके उसी कार में आता है रात के सा व्मृब से उसका लोगा जाते हैं कि में जाने के बात कि शाब कि दौरान को यह आपस में पिना पिने के दोंकि और आरोपी है, जिस आरोपी को पुलीस ने गिरफ़तार किया, उसने ये बताया है, कि वेधान्थ और उस आरोपी के एक गया ज़गड़ा हुआ था, शराब को ले करके, अत्यधिक शराब को ले करके, और उसके बाद फिर उस इओदान्थ की दोस्ती एक दिन पुर्वे हुई उस ने पहले विदान्त को पकड़ा, उसके बाद उसे मारा, उसका गला दबाया, और गला दबाने के बाद जब देखा, कि विदान्त अब उसका शरीर ह Qur Cra pivot लेकर के जब निकला है वहां से वो नहरुनगर तक पैदल गया है और नहरुनगर तक पैदल जाने के बद आरोपी अपने किसी दोस्त को बुलाता है जो बाइक से आता है उसके बाइक में बैठता है और वहां से फरार हो जाता है अब यह सारा पूरा मामला था इस मामले में टोटली चीज ये हुई कि वेदान्त की एक दिन पहले दोस्ती होती है, उसी दिन रात के दस बजे वेदान्त अपने उसी दोस्त को ले करके वापस आता है, रात के साड़े बच जाते हैं, उसके बाद इन दोनों की जमकर शराब पार्टी होती है, शराब पार्टी होने के ब भूलने लायक नहीं है क्योंकि जिस तरह से दह्षत पैदा हुई लोग सोच रहे थे कि अचानक से एक शक्स की बॉडी उसी के घर में मिलती है उसी की कमरे में मिलती है और कौन हो सकता है क्योंकि जब उसका दोस्त सुबह निकला है तो उस दोस्त को जानने वाले ना परिजन हुआ था उसके घर में जाकर के उन्हें जो खीर बनाते हैं खीर बनाकर के चड़ाया था और वह वापस अपने घर आया था यह सारी चीजे थी जो परिजन थे वो रो रहे थे क्योंकि आखें नम थी घर का नौजवान लड़का चले गिया और चले जाना इस स्थिती में कि उसे मारा गया उसकी हत्या की गई हत्यारे को फिलहाल पकड़ लिया गया है अनमोल राणा की तस्वीर में आपको दिखा रहा हूं और जिस तरह से इसने अपने दोस्त को मारा है एक दिन के बने दोस्त को जिस तरह से इसने कतल किया है यह काफी जादा भयावा था इस पू संदेही इवक को उठातर के जब पूछताज किया गया तो उस दिन आना स्विकार किया जब वहां से निकल रहा था तो उसके मुरितक के चाचा ने उसको देखा था पहचान करवाई भी कराएगी उस दिन दोनों एक दिन पहले ही एप के माध्यम से दोनों की दोस्ती हुई थ इतनी KP News शुक्रिया